इसी प्रकार अन्य प्रशंगों को स्रवन करने के लिए माराज स्री के एक मात्र अधिकृत ओफिसियल यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आईकोन को अवस्य दबा दें भरोरी में एक सन्यासी महापूरुष की कथा है उन्हें का मारा जम तो गिरस्ती हैं कि आपके वल कहने को गिरस्ती हो आओ भी जबुई बड़े इच्छे महापूरुष हैं वो प्येच्डी हैं गुरु कर्पा है जारखंड में बिहड गाउं में आश्रम बना है वहाँ महापूरुष तपस्या करके और प्रजा में भगवत भाव का परचार करते हैं वहाँ जाने का संकल्प बना है महराज को बारंबर प्रणाम है जो महापूरुष अपना सब कुछ समाहित करके और समाज जागरण संस्कृती जागरण, संस्कार जागरण का अनुष्ठान करते हैं वो सर्वकाल पुज्य है कलिकाल में बहुत कठेले साथ हैं मैं कली आपसे निविदन किया स्वा के लिए तो लगे रहना बहुत सरल है परन्तु स्वाहा करके समाज और धर्म के लिए लगे रहना है बहुत कठेले बाबा को माने प्रणाम किया शिव जी प्रसन होकर वावांग व्यासन दिये तब मा को सती मैया का वह भाव स्मरणाया बैठी सिवसमी पहरशाही पूरुब जनम कथा चितलाई बरत्वाद जी बड़े अच्छे शोता हैं याकवलक जी माराज से पूछे प्रभू फिर आईए क्योंकि पिछली बार सती महिया ने कथा नहीं सुनी थी कथा कौन सुन रहा है इस पर विचार नहीं करना चाहिए स्वयम सुनना चाहिए कथा जीव का सर्वभावेन मंगल कर देती है यह लीरा चरित्र अम्रित में है यह समण में पढ़ते ही जीव का मंगल कर देता है यह कवलक जी ने परिमारजन किया यह अन्यथा प्रश्न करने नहीं आई है कथा जो सकल लोक हित कार अब सोई पूछन चाह सेल कुर्मार रिश्वर इमाल्चर राज की पत्री लाडली पार्वती महिया सारे लोक को जो कथा मंगल भाव प्रदान करती है वो सुनना चाहती है कथा कैसे कल्याण करती है दिखता नहीं है समझ में बसाता है समझ में किस के आता है जो समझता है जो नहीं समझना चाहता है उसको विद्याली की पढ़ाई भी समझ में आती है अच्छी बात कल्याण की बात मंगल की बात परमार्थ की बात शिग्र समझ में नहीं आती है जैसे देखिए विगत दो साल हम लोग कोबीड नामक बिबारी से लड़े जब जाबी लगाने का संदेश आया जाबी समझ रहे हैं अंग्रेजी में जिसको मास्क बोलते हैं मुह का परदा तो मैं विधिकत रूप से ये नहीं मान पा रहा था कि पूरा देश मुह पर जाबी लगा के चलेगा लेकिन कितना मृत्यु का भय है कि हर आदमी मुह बाधे गोम रहा था कोई नहीं अबव लोग लगाए टार रहे हैं काये डर के मारे एक भाई ये योध्य आश्रम पर बैठे थे आये तो हमने कहा आप ये लगाए नहीं है मुह का ढगकन बोले हम सुरक्षित हैं हमने कहा रहे हैं सरकार का अंशासन है आपको करना चाहिए बोले नहीं महराजी देखिए मेरे अलवा सब लगाए हैं अकेले हम नहीं इसलिए लगाए हैं कि सब लगाए हैं सब लगाए रहेंगे तो हम एकदम सुरक्षित रहें ये भी एक चिंतन है कि सब लगाए इसलिए सुरक्षित हैं वस्तुत है हम हो आथवा आप कोई भी हो हर व्यक्ति इस शरीर के जाने से मृत्यू से व्याधी से घ क्यों शरीर से इतना लगा हो गया है कि इसको छोड़ने नहीं चाहता है जानते हम आप सब हैं इसलिए मेरी प्रार्थना है जब जब अवसर आए तब तक तब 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 तक भगवत कथा अवश्य सुना करिए ये कथा कल्यान ही करती है सब का करती है कान में पड़ेगी तो जनम सुधार देगी कथा सुधार देती है कोई पद है न क्या है जनजन का खल्यान करेगी हाँ गाई है उसमों प्रमामित में है नहीं में नहीं चलिए छोड़ देते हैं उसरा गादे में बाद ये कथा सर्वकाल सब का मंगल करती है माने पांच परश्न किया शिंखला तो चवदह परश्न की है प्रधान पांच परश्न है बाबाबा सवभाग से मुझे आपकी सेवा में रहने की आग्यां पितामा ब्रह्मा से मिली है यद्दिप की में अधिकारणी नहीं हूँ तथा भी मेरे कुछ प्रश्न है जिसका निवास कल्प अग्ष के नीचे हो जिसके घर में कामदेन हो वहो दीनता का दुख क्यों स्विकार करे ए विश्वनात ए चंद्रशेगर मेरे प्रश्नों का समधान करने की करपा करिए प्रश्न क्या है वेद पुरान जिनकी नाना विधी गान करते हैं वेद नेद नेद करके विश्राम कर जाते हैं सरस्वती शेष नारायन अनेक विधी जिनके बारे में गाते ठकते नहीं मुनी लोग जिनका मनन करते हैं साध लोग जिनका भजन करते हैं भगत लोग जिनके समर्ण में दिनरात रम जाते हैं आप दिनरात जिनके नाम का गान करते हैं राम जी अयुध्या के महराद चक्रवर्ती जी के पुत्र ही राम है अथवा कोई और अजनमा अगुन अलेव प्रश्न का उपसंगार है जो उन्रे पतन यता ब्राहम की मी नायरी पिरह मतिवो तेफी चरित महिमा सुनत ब्रवत बोधी अधीवो पिछले जनम में बनमे चरित्र देखकर और अगस्त महराज से उनकी कथा शवन करके मेरी पुद्धी में ब्रह्म हो गया पर तब वाला ब्रह्म अब नहीं है कथा जीवन के अधार्त से परिचय करा देती है कथा जीव को सोते सोते जागृत करा देती पहले बार तो पुर्वाग्रह से गरस्तन जिया जाए ऐसे ही था पुझ्यपाद गस्तवाम जी ने कलियू का एक बड़ा ही अद्भुत प्रताप कहा है कलिकर एक पुनीत प्रतापा मानस पुन्य होई नहीं पापा कलियू की क्या महिमा है मानसिक पुन्य कर ले तो उसका फल प्राप्त हो जाता है मानसिक पाप ताप समर्ण करे उसका कोई फल नहीं उसका तरास नहीं मिलता है तो बैठे बैठे भी मानसिक पुन्य करते रहना चाहिए बैठे बैठे मन से गंगा सनान करते रहना चाहिए बैठे बैठे कुछ दान करते रहना चाहिए बैठे बैठे समर्ण में रहना चाहिए बैठे बैठे परमार्त का चिंतन करके करते ही रहना चाहिए मानसिक रूप से पुनीत प्रतापा किसी युग में नहीं है सत्य युग में सत्य के आश्रे त्रेता में यग्य के आश्रे द्वापर में प्रभु पूजन के आश्रे और कलिकाल तो वदभूत है साब पता नहीं लोग कोई इसकी निंदा करते रहते कल युकी लोग निंदा ही करते करते ठकते नहीं समय बहुत बुरा चल रहा है काई बुरा चल रहा है समय बहुत अच्छा है जिसको जानते नहीं उसका समर्ण करके वर्तमान को बुरा क्यों बताना भूत का समरण करना भविष्च के शिंगार के लिए सत्य युग ऐसा था, द्वापर ऐसा था, प्रेता ऐसा था लेकिन आपको पता है कि आप कैसे थे नहीं न, तो अच्छा है कलिकाल इतना सुंदर है, इतना दिव्य है, इतना अच्छा है, इतना अच्छा कुछ नहीं है इसका समर्ण करिए मां के प्रश्णों को सुनकर बाबा गदगद हो गए हरही राम चरित सब हाँ प्रेम पुलकिलोचने और बाबा ने सरवपर्थम मंगलाचरण में समर्ण किया प्रभुका और मुह खोलते ही मा भगवति की प्रशंसा किया धन्य धन्य गिरी राज कुमारे तुम समान नहीं को उपकारे तुम समान नहीं को उपकारे पूछे हुरगू पति दखा प्रसंसा पूछे हुरगू आटिकाचा प्रशंका शकल लोक जग पावन उन्हीं आए शकल लोक जग पावन उन्हीं आए दन्या दन्या आप धन्य हैं भगवती आप धन्य हैं क्यों धन्य हैं आपने वह कता पूछी है जो कता सब लोकों को गंगा जी के समान पावन करती है सकल लोक जग पावन उन्हीं इसी प्रकार अन्य प्रशंगों को स्रवन करने के लिए महराज स्री के एक मात्र अधिकृत ओफिस्यल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को अवस्य दबा दें बेल सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब